हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Rupali and welcome back to Roopali's kitchen and happy Holi to all of you in advance. तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं mawa gujiya की रेसिपी। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने एक कढ़ाई में लिया एक चम्मच घी और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप जो है मैंने यहाँ पे बारीक वाली सूजी ली है। तो इसे हम इसमें डाल के अच्छे से भून लेंगे इसका कलर चेंज होने तक। तो इसमें जब कलर चेंज हो जाएगा तब इसे अलग से बाउल में ठंडा करने के लिए निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप इसका कलर चेंज हो गया और मैंने इसे यहाँ पे कलर अलग से निकाल लिया है ठंडा करने के लिए। तो यहाँ अभी उसी कढ़ाई में मैं यहाँ पे 500 ग्राम जो है आ, वो ले रही हूँ, मावा ले रही हूँ। अब इसे भी अच्छे से भून लेंगे, इसका भी कलर चेंज हो जाएगा और ये थोड़ा सा गाढ़ा कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पे इसका कलर चेंज हो गया है और ये काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है। इसे ठंडा करके हम इसको बारीक बारीक कर लेंगे। तो अब यहाँ पे हम लेंगे, हम मैंने यहाँ पे लिया है तीन कप मैदा, ए सॉरी दो कप मैदा और इसमें वन फोर्थ कप मैंने यहाँ पे घी डाला है। घी की जगह आप अगर आपके पास में ऑयल है तो आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम इसमें ये देखिए इसमें ऐसे ही मुट्ठी बनने तक हम इसमें बननी चाहिए। और अब हम इसका आटा अच्छे से बिल्कुल टाइट, जैसे हम समोसे के लिए गूंदते हैं वैसे ही हम इसका टाइट आटा गूंद लेंगे। ये देख सकते हैं आप मैंने कितना टाइट गूंदा है। तो मैंने तो नहीं गूंदा, ये मैंने अपने हस्बैंड से गुंदवाया क्योंकि मैं टाइट आटा गूंद नहीं पाती, मेरा हाथ से हमेशा आटा पतला ही हो जाता है, I don't know why. तो ये काम मैं उनसे करवाती हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे खोआ जो है हमारा ठंडा हो गया था, इसमें जो गठाने थी उन गठानों को हमने फोड़ लिया है। और अब हम जो इसमें भूंजा हुआ हमारा जो रवा था वो उसको हम इसमें मिला देंगे और मिलाने के बाद में इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें ही। तो यहाँ पे मैं इसको इसमें मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करने के बाद में अब मैंने यहाँ पे ली है वन कप जो है शुगर ली है। वन कप भी मुझे थोड़ी सी ज़्यादा लग रही थी तो मैंने थोड़ा सा बचा ली, लेकिन फिर बाद में इसे मैंने मिक्स कर लिया था। तो अब हम शुगर, खोआ और रवा इसका एक मिक्सचर बना लेंगे। और इसमें मैंने यहाँ पे डाली थी थोड़ा सा इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से इसमें एक अच्छा फ्रेगनेंस आ जाएगा। फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे डाले हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम और पिस्ता, जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स लगे, किशमिश वगैरह आप सब मिला सकते हैं इसमें। तो इन सबको मिला के इसका हमारा जो गुजिया में भरने वाला जो मिक्सचर है अब वो तैयार हो गया है। तो अब हम लेंगे हमारा आटा। हमारा आटा भी आधे घंटे से रेस्ट कर रहा था। तो अब इस आटे को हमें मसल मसल के थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेना है, क्योंकि हमने इसको काफ़ी टाइट गूंदा था और इसमें घी डाला है तो ये थोड़ा सा जम जाता है घी। तो अब हाथों से इसे अच्छे से मसल मसल के जो है हम इसको सॉफ्ट कर लेंगे। हाथों की गर्मी से ये सॉफ्ट हो जाएगा और इसकी लोइयाँ तोड़ लेंगे। मैंने यहाँ पे बड़ी साइज़ की गुजिया बनाई थी तो बड़ी थोड़ी सी बड़ी ही लोई तोड़ी है, आ, क्योंकि अगर आप छोटे साइज़ की बनाना चाहते हैं तो आप छोटे साइज़ की, घर में सबको बड़े साइज़ की मतलब भरी हुई फुल टू भरी हुई गुजिया होनी चाहिए, ऐसा सबको लगता है। तो मैंने इसीलिए बड़ी साइज़ की बनाई थी। तो अब इनको हम बेल लेंगे अच्छे तरीके से।
और बेलने के बाद में अब हम क्या करेंगे, इसके किनारे पे जो है थोड़ा सा पानी लगा लेंगे। किनारे पे नहीं, पूरे गुजिया पे ही मैंने मतलब जो पूरी बेली थी उस पे ही लगा लिया था। किनारे पे भी लगाना पड़ेगा जब हम इसको सील बंद करेंगे तब, नहीं तो हमारी गुजिया के खुलने के चांसेस है। और दो चम्मच भर के मैंने जो मिक्सचर हमने बनाया था वो इसमें डाल दिया। अब किनारे पे मैंने इसमें लगाया थोड़ा सा और पानी और अब इसे अच्छे तरीके से दबा दबा के सील पैक कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने किसी सांचे का यूज़ नहीं किया है, तो मैं इसे हाथ से ही फोल्ड करूँगी। जो डिज़ाइन है वो मैं आपको बता दूँगी, वो डिज़ाइन आप देख सकते हैं। इस तरीके से हमको फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद में लास्ट में उसको थोड़ा सा चिप पिचका के तो थोड़ा सा जो है फ्लैट कर लेंगे और फिर उसी पार्ट को अच्छे से मोड़ देंगे। तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल भी जो है वीडियो को स्किप नहीं किया है ताकि आप ये डिज़ाइन बना सकें, क्योंकि ये डिज़ाइन बनाना ईजी नहीं होता है, मतलब थोड़ी सी प्रैक्टिस लगती है, पर मुझे ही गुजिया में ये डिज़ाइन बहुत अच्छा लगता है और I am sure आप लोगों को भी ये डिज़ाइन पसंद आएगा। तो ये बताने का मैंने इसीलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं किया है और बिल्कुल आराम से बताया है और ना ही फास्ट फॉरवर्ड किया है। तो आप आराम आसानी से देख सकते हैं कि किस तरीके से फोल्ड आए हैं और ये फोल्ड से गुजिया बहुत अच्छी लगती है और हमें किसी सांचे की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, बिना सांचे के ही हम आसानी से ये बना सकते हैं। आप बिल्कुल क्लियर देख सकते हैं मैंने किस तरीके से इसको फोल्ड किया है। बस कुछ नहीं, इसको फोल्ड करना है और फिर थोड़ा सा दबा देना अंगूठे की इस मदद से और फिर उस जो दबा हुआ हिस्सा रहता है फिर उसी को फोल्ड कर देना। बस इसी तरीके से प्रोसेस को आगे बढ़ाते जाएंगे हम। हमारी गुजिया में एक ब्यूटीफुल सा शेप बनके तैयार हो जाएगा। और जब ये गुजिया को हम अच्छे से तलते हैं ना, तो तलने के बाद में ये पार्ट मुझे खाने में बहुत अच्छा लगता है, बिल्कुल क्रिस्पी और क्रंची लगता है ये पार्ट खाने में। और गुजिया को हमें बिल्कुल कम आंच पे ही तलना है ताकि हमारी गुजिया जो है वो क्रिस्पी बनेगी। अब सबसे लास्ट में जो किनारे वाला पार्ट आता है कॉर्नर पे, यहाँ से जो गुजिया के खुलने के चांसेस सबसे ज़्यादा रहते हैं, तो उसको भी हम अच्छे से मोड़ के और उसे अच्छे से दबा देंगे ताकि हमारी गुजिया जो है वो ऑयल में तलने के टाइम पे, अ, फूटे ना। तो यहाँ पे हमारी गुजिया सुंदर सी बनके तैयार है। इसी तरीके से मैं सारी गुजिया को शेप कर लूँगी और यहाँ पे मैंने बना ली। मैंने सारा, अ, मिक्सचर जो है वो यूज़ नहीं किया था, थोड़ा सा मैंने फ्रिज में पैक करके रख दिया था। तो यहाँ पे अब आती है बारी तलने की। आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल कम आंच पे अपनी गुजिया को तलने के लिए डाला है, क्योंकि हमें इन्हें बिल्कुल कम आंच पे ही तलना है, तभी हमारी गुजिया जो है वो एकदम क्रिस्पी और क्रंची बनके तैयार होंगी। तो अब जो है गुजिया अपने आप ही फूल के ऊपर आ गई हैं। उसके बाद में अब हम इन्हें पलट देंगे। अलट पलट के हमें दोनों तरफ से अच्छे से इनको गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। तो हमारी गुजिया जो है एकदम क्रिस्पी और क्रंची बनेगी और बहुत ही ये डिज़ाइन भी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आपको कैसा लगा, आपको ये वीडियो कैसी लगी, प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, प्लीज़ गाइस। एंड, uh, इस अब हमारी गुजिया में अच्छा सा कलर आ गया है। अब इनको हम तल के निकाल लेंगे अच्छे से। आप देख सकते हैं कितना प्यारा गोल्डन कलर आया है। ये देखिए, है ना सुंदर लग रही है ना गुजिया, और ये बहुत ही क्रिस्पी बनी थी गाइस।
तो अब हम इन्हें कर लेते हैं प्लेटिंग। तो यहाँ पे मैंने सारी गुजिया सजा ली है। मैंने हाफ ही आटा लिया था और उसकी गुजिया बनाई है, थोड़ा सा मैंने रख दिया था बाद के लिए। तो आप देख सकते हैं अंदर से कितनी अच्छी भरी भरी बनी है हमारी गुजिया। तो थोड़ा सा मैंने पिस्ता से इनको डेकोरेट कर लिया था। एंड गाइस, आपको ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। आसपास आपको हो सकता है थोड़ी सी नॉइज़ हो तो उसके लिए माफ़ कर दीजिएगा। एंड ये गुजिया आप इस बार होली पे ज़रूर बनाइएगा और वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट ज़रूर बताइएगा। And please subscribe to my channel. मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।